हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आपका भी एक्सिस बैंक में अकाउंट है तो आप कैसे घर बैठे बैठे ही डेली चेक कर सकते हैं, या फिर आप जब भी चेक करना चाहें आप चेक कर सकते हैं कि आपके अकाउंट की स्टेटमेंट क्या है, कितना पैसा आपने कब डेबिट किया था, कितना पैसा आपने कब क्रेडिट किया था। और यह भी नहीं, आप अकाउंट्स की जो स्टेटमेंट है उसको मेल भी करवा सकते हैं। ये सारी चीज़ें मैं आपको वन बाय वन इस वीडियो में बताने वाला हूँ। ये सब चीज़ें आप मोबाइल से कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको सिंपली करना कुछ नहीं है, एक्सिस मोबाइल एक ऐप है, एक्सिस बैंक का एक ऑफिशियल ऐप है। आपको इस पर जाना होगा और आपको इस पर लॉगिन कर लेना है। जो आपका मोबाइल नंबर है, जिस बैंक से आपका अकाउंट है उस मोबाइल नंबर से ये लॉगिन होगा। और जिस जिस मोबाइल में इस ऐप को आप डाउनलोड कर रहे हैं उस मोबाइल में वो सिम लगी होनी चाहिए। जैसा कि मैंने लॉगिन कर रखा है, ये देख सकते हैं आप। जैसे कि ये लॉगिन हो जाएगा तो इस तरीके का आपके सामने इंटरफेस दिखेगा। यहाँ पर आपको आपका टोटल बैलेंस दिखेगा कि अकाउंट में कितना बैलेंस है। अब जैसा कि मैंने बताया था कि मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप आपके अकाउंट में स्टेटमेंट चेक कर सकते हैं, जो कि हम हमारे एटीएम पर जाकर हमारा एटीएम कार्ड लगाकर पर्ची निकालते हैं, वो हम यहाँ पर डायरेक्ट वर्चुअली देख सकते हैं। तो उसके लिए आपको करना कुछ नहीं है, अकाउंट्स के ऑप्शन पर जाना होगा। इस अकाउंट्स के ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। जैसे आप इस अकाउंट्स के ऑप्शन पर क्लिक करोगे, यहाँ पर आपको इस तरीके का ऑप्शन दिखेगा। इस पर आपको क्लिक करना होगा। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे, यहाँ पर आपको स्टेटमेंट्स दिखेगी। अब आप यहाँ पे आपको नीचे तीन ऑप्शन दिखेंगे, view virtual card, view statement और ईमेल स्टेटमेंट। पहले मैं आपको व्यू स्टेटमेंट का ऑप्शन बता देता हूँ। जैसे आप व्यू स्टेटमेंट पे क्लिक करोगे, यहाँ पर आप देख सकते हो आपका अकाउंट नंबर और टोटल बैलेंस दिखा रहा है। अब आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हो कि आपको डेबिट अमाउंट देखना है, क्रेडिट देखना है। मतलब आप यहाँ सेलेक्ट करोगे कि मेरे को लास्ट मंथ में डेबिट बताओ, तो ये बताएगा आपके पिछले महीने में आपके अकाउंट से कितना अमाउंट डेबिट हुआ, मतलब कब कब कौन कौन सा अमाउंट डेबिट हुआ। और अगर आप क्रेडिट सेलेक्ट करोगे तो ये बताएगा क्रेडिट वाला, और अगर आप दोनों सेलेक्ट करोगे तो ये बता देगा कि लास्ट मंथ में आप में कब कितना अमाउंट डेबिट हुआ, कब कितना अमाउंट क्रेडिट हुआ। लास्ट 180 सेलेक्ट करोगे तो लास्ट 180 डेज में बता देगा। और अगर आप कोई स्पेसिफिक डेट के लिए करना चाहते हो तो यहाँ से आप डेट रेंज सेलेक्ट कर सकते हो। फिर जैसे ही आप व्यू स्टेटमेंट पे क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं इस तरीके से ये पूरा बताने लग जाएगा कि इतनी तारीख को इतने रुपए किसको आपने सेंड करे थे, कितने कब डेबिट हुए थे। तो ये पूरी हिस्ट्री आपके सामने निकल जाएगी, आपको नोट डाउन करने की भी ज़रूरत नहीं है। जैसा कि मैंने कहा था मैं बताऊंगा आप इसको ईमेल कैसे कर सकते हैं। तो आपको यहाँ बैक पे जाना होगा और यहाँ वापस अगेन बैक पे जाना होगा। यहाँ दूसरा ऑप्शन है ईमेल स्टेटमेंट, ये सिमिलरली है, इसमें भी आप जैसे ही ओपन होगा लास्ट मंथ और डेट रेंज वगैरह सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे आप सेलेक्ट कर लेंगे उसके बाद आप यहाँ पर आपकी ईमेल आईडी सेलेक्ट कर लीजिए और यहाँ पर आप चेक बॉक्स पे क्लिक कर दीजिए और इसको यहाँ पर ईमेल स्टेटमेंट हो जाएगा आपके। जिस आप डेट सेलेक्ट करोगे उसके अकॉर्डिंग, जैसे लास्ट सिक्स मंथ में सेलेक्ट करता हूँ और यहाँ चेक बॉक्स पर जैसे मैं क्लिक करूँगा उसके बाद ईमेल स्टेटमेंट पे क्लिक करूँगा या डाउनलोड स्टेटमेंट पे क्लिक करूँगा तो डाउनलोड स्टेटमेंट पर क्लिक करने पर सिंपली ये डाउनलोड हो जाएगी और ईमेल स्टेटमेंट पर क्लिक करने पर ये हमारे इस ईमेल आईडी पर ईमेल हो जाएगी। तो इस तरीके से आप आसानी से इस एक्सेस एक बैंक ऐप को यूज़ कर सकते हैं सिक्योरली। बस एक चीज़ का ध्यान रखना होगा, आपको इस एक्सिस बैंक ऐप पर जो आपका पिन है वो किसी को ना बताएं, नहीं तो वो भी इसको यूज़ कर सकेगा और इस तरीके के फ्रॉडों से बच के रहें। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो एक लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.